प्यारे बच्चों प्यारे बच्चों, आज मेरा दिल भी बिल्कुल गदगद हो गया है और मैं एक पुराना सिपाही हूँ। आज मुझे बड़ी खुशी है कि हमारी फौज का जज्बा, हमारी फौज का जोश अभी भी कायम है, जैसे हमारे जमाने में होता था, शायद अब उससे भी अच्छा जा रहा है। यही प्रगति है। This is progress. मैं जस्ट चंद मिनटों में आज आपको एक गुरु मंत्र सिखाना चाहता हूँ। देखिए, हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है उसको हमें जो है मूल्य सिखाने चाहिए। The basic job of an educational institution is not just to transmit knowledge, it is to induce values. देखिए, एक स्कूल का, एक कॉलेज का मकसद सिर्फ ये नहीं कि हम ज्ञान वर्जित करें, बल्कि हमारे दिलों में मूल्य डालें, वैल्यूज डालें। और हमारी फौज में वो एक वैल्यूज का गुरु मंत्र हमको बता गए हैं, हमारी वैल्यूज का गुरु मंत्र हमको बता गए हैं। और वो है, जब आप शैतानी करते हैं स्कूल में तो आपके प्रिंसिपल साहब के पास एक सीसीटीवी होता है, सीसीटीवी, याद है? अब मैं आपको ये गुरु मंत्र है जिससे आप वैल्यूज का गुरु मंत्र सीख सकते हैं। हम वैल्यूज जो फौज में हम प्राथमिकता देते हैं वो सीसीटीवी। पहला सी है किसके लिए? पहला सी है कंट्री, मेरा देश, मेरा सबसे बड़ी वैल्यू, हमारी सबसे बड़ी वैल्यू हमारा देश है, हमारा मुल्क है, और कोई चीज उससे बड़ी नहीं। मेरा देश, मेरा देश, my country comes first always and every time. जब आप इंडियन मिलिट्री एकेडमी में जाओ, वहाँ चेटवुड में सोने के अक्षरों में लिखा है, your country comes first always and every time. तुम्हारा देश सर्वोपरि है, हमेशा हमेशा के लिए। दूसरा, तुम्हारे जवान उसके बाद आते हैं, तुम्हारे देश के बाद तुम्हारे जवान, जैसे कि जनरल साहब आपको बता रहे थे किस तरह जब उनका जवान शहीद हुआ, वो खुद उसकी अस्थियाँ लेकर उसके गाँव गए।
Your men come the men you command come next सबसे पहले आपका देश, उसके बाद आपके जवान, आपके सबॉर्डिनेट्स और your own ease comfort and safety come last always and every time और एक ऑफिसर के हैसियत से तुम्हारा अपना जो है ईज कंफर्ट सेफ्टी तुम्हारी हिफाजत वो आखिरी में आती है। क्योंकि उम्मीद करती है तुमसे तुम्हारी फौज कि you will lead और तुम सिर्फ़ एक हुक्म दोगे लड़ाई के मैदान में। फॉलो मी मेरे पीछे मूव एक यही हुक्म होता है मैदान जंग में कि आप, मैं सबसे आगे चलूँगा। मेरे कंधे इतने चौड़े हैं कि मेरी पूरी पलटन सिंगल फ़ाइल में मेरे पीछे माइन फ़ील्ड के थ्रू जाएगी। ये फौज का असूल है। माई, मेरा देश सर्वोपरि। My country, मेरा देश मेरे लिए ज़मीन का एक टुकड़ा नहीं। It is an emotion blinding overpowering मेरा देश मेरे लिए ज़मीन का टुकड़ा नहीं, मेरा देश मेरे लिए एक जज्बात है, जिसके लिए I can kill और बी किल्ड मैं मार सकता हूँ, मैं मर सकता हूँ, मैं अपनी जान दे सकता हूँ अपने मुल्क के लिए, और मैं जान ले भी सकता हूँ। और साढ़े तीन सौ गाड़ के आए हैं हम ज़मीन के नीचे अपनी सर्विस के काल के दौरान। मुझे बड़ा फख्र है, मेरे देश से बड़ी कोई चीज़ नहीं। ये पहली वैल्यू है। दूसरी वैल्यू है करेज, हिम्मत। हिम्मत मर्द, मददे। हिम्मते मर्द, मददे। हाँ जब आप हिम्मत करते हैं, ऊपर वाला मदद करने आता है खुद। हिम्मत हिम्मत सीखो, हिम्मत की आदत बनाओ, हिम्मत को अ वे ऑफ़ लाइफ बनाओ, अपने जीने का तरीका। जब खतरा आता है, मैं उसकी तरफ़ मुँह करता हूँ। पीठ नहीं दिखाता एक योद्धा। और जंग बहुत किस्म की होती है, ज़िंदगी में जंग होती है। माँ बाप को देखना, वो बीमार है, उनकी सेवा करना, वो भी जंग बन जाता है। जब आप थक गए हो, सब कुछ हो रहा है, आप अपनी नौकरी में भी जंग आपको करनी पड़ेगी, गलत के खिलाफ, करप्शन के खिलाफ। हिम्मत हिम्मत मर्द, मदद खुदा। छोटी सी एक कहानी मैं आपको बताता हूँ। हमारी पलटन कारगिल में लड़ रही थी, बहुत भारी नुकसान हुआ हमारा। हमारे छह जवान शहीद हुए, 21 घायल हुए, एक की तो दोनों आँखें चली गई और वो पिछले 28 साल से अंधा है।
हर एक उन उस जमाने में वो कफन में डाल के, कॉफिन में डाल के लाशें घर नहीं भेजी जाती थी। जो कमांडिंग ऑफिसर होता था, उसको अग्नि को चिता देनी होती थी। घर केवल कलश भेजा जाता था उस राख का, उन अस्थियों का। तो छह जब जवानों को मैंने चिता दी तो मेरे बाल सैंतीस साल की उम्र से सफ़ेद हो गए। और तब से ये बाल सफ़ेद क्योंकि जो बोझ पड़ता है अपने बेटे को चिता देने का, उससे बढ़ के बोझ दूसरा नहीं है। और उस वक्त जब हमारी पलटन में घमासान युद्ध चल रहा था, तोपों के गोले फट रहे थे, मोटर चल रहे थे, रॉकेट लॉन्चर चल रहे थे, एक नए नए लेफ्टिनेंट साहब हमारी पलटन में आए। छह फुट दो इंच का लड़का, गोरा, हैंडसम, लगता था कोई फ़िल्म स्टार आ गया। और जब उसने देखा, जैसे ही बेचारा वो आया, एक लाश ऊपर से नीचे आ रही थी हमारे जवान की, हवलदार राजेश सिंह, उसकी गर्दन में एक छह इंच का घाव था, उसमें दुश्मन की तोप का गोला सीधा उसकी गर्दन में गया था और वो वहीं पे मर गया। तो उसकी हमने जब बॉडी के वो सारा कपड़े में लपेटी हुई थी, पट्टियों में हमने खोली, तो उसके मुँह पे इतना बेटा पीसफुल एक्सप्रेशन था, इतना उसके मुँह पे शांति थी कि मैंने कहा ये ज़िंदा है, डॉक्टर साहब इसको इलाज करो। तो वो बोले सर सत्रह घंटे हो गए हैं इसको मरे, अब इलाज कुछ नहीं हो सकता। मैंने कहा तुम खोलो, you bloody well open, तुम पहले जो है हुक्मों की तालीम करो। तो उसने खोला और फिर मेरे को दिखाया गर्दन के नीचे यहाँ छह इंच का इतना बड़ा छेद, जहाँ पे वो जो एयर डिफेंस गन का गोला था उसके हृदय तक जा चुका था, वहाँ जाके वो उसको मारा था। और वो ऐसे जैसे बेचारा उसके मुँह पे तब भी हल्की मुस्कान थी कि इसके पहले उसको पता चला उसके प्राण पखेरु उड़ गए थे और वो हल्के से स्माइल के साथ खत्म हो गया। ये बेचारे नए अफसर साहब जो आए थे पहली बार लाश देख रहे थे और उनको उल्टी आ गई, उसको उल्टी आ गई। पहली बार लाश देख के होता है ऐसे, थोड़ा टाइम लगता है टांगे तगड़ी होने में। तो बेचारा वो बड़ा हैरत में था कि किस जगह फंस गए। और वो हमारे एक जेसीओ साहब के साथ बात कर रहे थे। जेसीओ साहब बड़े बुढ़े थे, मेरे जैसे सफेद बालों वाले, कई लड़ाइयाँ लड़ चुके थे। तो उसने उनसे पूछा, साहब इधर तो बड़ा गदर है, यहाँ जिंदा रहने का तरीका क्या है? सुनो जरा ध्यान से, यहाँ जिंदा रहने का तरीका क्या है?
तो वो जो जेसीओ साहब थे, उन्होंने उनकी तरफ़ देखा, ऊपर से नीचे, पाँव से, सर से पाँव, और बोले, साहब, आप वॉलीबॉल खेलते हैं? सवाल सुनो, आप वॉलीबॉल खेलते हो? कितने वॉलीबॉल खेलते हो? हाथ खड़ा करो, हाथ खड़ा। हाँ हमारी बेटियाँ भी खेलती हैं वॉलीबॉल। वॉलीबॉल में खड्डा क्या होता है? खड्डा, बोलो, किसी को मालूम है वॉलीबॉल में खड्डा किस चीज़ को कहते हैं? मैं समझाता हूँ। आप मैच खेल रहे हो, मैच मैच पॉइंट पे आ गया, राइट? अब आखिरी सर्विस देनी है आपको और गेम पॉइंट और हार जीत का फैसला हो जाएगा। सर्विस आपको देनी है, तो आप क्या करो, आप बॉल अपने हाथ में पकड़ो, ऐसे हो जाओ और दुश्मन की टीम में आँखें गाड़ो। जिसका चेहरा सबसे डरा हुआ है उसको सर्विस दो, वो गिरा देगा। आप समझे? जिसका चेहरा दुश्मन की टीम में हवाइयाँ उड़ी हुई हैं, डरा हुआ है, उसको सर्विस दो, वो गिरा देगा। उसको बोलते हैं खड्डा। मैदान जंग में गोली खड्डे की तरफ़ जाती है। हमने कितने देखे हैं जवान, कितने देखे हैं अफसर, वो हँसते खेलते गए, हँसते खेलते आ गए। और हमारे लड़के बोलते थे, रोंदा आया, मरने दी खबर लेके जाएगा। जो चू चू का मुरब्बा, मेरी पोस्टिंग यहाँ क्यों करी, साहब मेरी सीएचएम से लगती थी, उसकी लड़ाई थी, इसलिए इसलिए वगैरह वगैरह, वो वहाँ पे मारे गए। गोली डर की तरफ़ जाती है। और बड़े से बड़ा योद्धा भी जब उसका समय आ जाता है, पहले डर आता है, फिर मौत आती है। पहले डर आता है, फिर मौत आती है। और अगर आप डरो नहीं तो यह है अमृतत्व की चाबी है तुम्हारे पास। तुम नहीं मार सकते जब तक तुम नहीं डरे। जो डर गया सो बिल्कुल, अगर तुम एक गुरु मंत्र इस कथा शिविर से, इस कैंप से लेके जाओ, दो सिपाही एक के बाद एक आपको यही गुरु मंत्र दे गए हैं, जो डर गया सो मर गया। और मैंने देखा है कि मरने के पहले बहादुर से बहादुर सिपाही भी कई बार जब विचलित थोड़ा सा मन में होता है, वहाँ गोली खींच लेती है, वहाँ गोली खींच लेती है। तो कंट्री, करेज, और तीसरी चीज है कंपैशन। अभी एक बहादुर सिपाही की मिसाल जनरल साहब ने दी, कंपैशन।
क्या था उस सिपाही में जो कि एक जलते रेलवे स्टेशन में घुसा? एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार। जब तक कि वो खुद नहीं चला गया, वो औरों को एक के बाद एक करके वहाँ से निकालता रहा। इसको कहते हैं सहानुभूति, इसको कहते हैं दया, इसको कहते हैं कंपैशन। नहीं तो एक सिपाही जो बहुत बहादुर है, वो जल्लाद भी बन सकता है, वो जल्लाद भी बन सकता है। हाँ, उसको मारने में कई लोगों को तो शौक आता है, जैसे ये जिहादी कुत्ते आते हैं यहाँ पे, बड़े शौक से मारते हैं सिविलियन को जिसके हाथ में हथियार नहीं। कसाई का काम बड़ा अच्छा लगता है। इसके लिए कि आप में इंसानियत बनी रहे, सिपाही के साथ होना, आप में दया का होना भी बहुत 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 जरूरी है। और एक मदर टेरेसा का नाम लिया जाता है जब दया की बात की जाती है। सो कंट्री, करेज, कंपैशन और आखिरी है ट्रूथ, सत्य। क्या है इस देश की मोटो? सत्यमेव जयते, सत्यमेव, सत्यमेव। शाबाश, सत्य की ही जीत होती है। झूठ कितना भी ताकतवर लगे शुरू में, उसके पांव नहीं होते, सत्य की जीत होती है। और मैं सत्य के बारे में एक छोटी सी कहानी महाभारत से बताता हूं कि सत्य का मतलब क्या है। अगर आप सत्यवान हैं, आप कभी करप्ट नहीं होंगे, आप कभी झूठ नहीं बोलेंगे, अपने फर्जी नकली दस्तावेज नहीं बनाएंगे, पैसे नहीं घाड़ेंगे किसी और के। सत्य आधार है। सत्येन तितिष्ठाय जगत। Truth is the foundation of this earth. और मैं छोटी सी कहानी बताता हूं। पांच पांडव और सौ कौरव, सुनो ध्यान से सुनो। पांच पांडव और सौ कौरव, इनको लेके देहरादून गए गुरु द्रोणाचार्य। ये नाम देहरादून कहां से आया जानते हो? डेरा द्रोण, द्रोण का डेरा, उसका नाम बदली होके देहरादून बन गया है। और हमारी इंडियन मिलिट्री एकेडमी आज उसी स्थान पर है जहां कोई पांच हजार साल पहले कौरवों और पांडवों को गुरु द्रोणाचार्य ने ट्रेनिंग दी थी। आप जानते हो, यह है इस देश की कंटिन्यूटी, कल्चरल कंटिन्यूटी। वहां पे शिक्षा शुरू हुई। जैसे आपका सुबह अनआर्म्ड कॉम्बैट, पीटी और गेम्स होते हैं, वो लोग सुबह मल्ल युद्ध करते थे, गदा युद्ध करते थे, तलवार की प्रैक्टिस करते थे, तीरंदाजी करते थे, फिर वो खाना खा के फिर खेले दौड़ते थे और खेल कूद करते थे। शाम को उनकी क्लास चलती थी, नीति की क्लास।
तो वो जो क्लास शुरू की, उसमें जो पहला जो लेसन था, उसने बोला, और जो टीचर था वो आ गया कौरवों पांडवों के सामने और बोला, मेरे साथ बोलो, सत्यम उवाच। बोलो, सत्यम सत्यम। हाँ सत्यम उवाच का मतलब सच बोलो सच बोलो। तो फिर वो अगले लेसन पे चला गया। अगले दिन जब फिर पाठ शुरू हुआ शाम का तो टीचर ने बोला, इसके पहले कि हम आज का पाठ पढ़े, सबसे पहले हम कल के पाठ को रिवाइज करेंगे। तो सब लोग खड़े होकर बताओ, अर्जुन, कल का सबक क्या था? बोले, सत्यम उवाच। वेरी गुड भीम, कल का सबक क्या था? सत्यम उवाच। दुर्योधन, कल का सबक क्या था? सत्यम उवाच। फिर बोला, युधिष्ठिर खड़े हो जाओ, कल का सबक क्या था? चुप। चुप। सबसे बड़ा जो लड़का था उस क्लास में उम्र के लिहाज से सबसे बड़ा था कौरवों पांडवों में, चुप। बोले, तेरे को ये सीधी सी चीज़ याद नहीं हुई? तेरे छोटे भाई नकुल सहदेव, भीम, अर्जुन सबको याद है। अबे तू तू ठूठ है, तू गधा है, तू क्या है? बड़ी डांट मारी टीचर ने। अगले दिन फिर उसने लेसन रिवाइज किया, कल का क्या सब्जेक्ट था, पहला दिन का पाठ क्या था, नकुल सहदेव, सत्यमवाच सत्यमवाच सत्यमवाच। युधिष्ठिर चुप। बहुत डांट मारी उसके टीचर ने। सात दिन बच्चों ऐसा चलता रहा। बड़े ध्यान से सुनो, अगर तुम ये चीज़ समझ जाओगे, तुम एक बहुत बड़ा गहरा सत्य आज समझ जाओगे। सातवें दिन उसको बोला, तेरे को पहला पाठ याद क्यों नहीं हो रहा? तेरे कान पकड़वा के मैं तेरी सौ दंड बैठक लगाऊँगा। बोल, क्या था पहले दिन का पाठ? तकलीफ़ क्या है तेरे को याद करने में? याद नहीं होती, दो तो शब्द है, सत्यम उवाच सत्यम उवाच सत्यम उवाच, क्यों याद नहीं हो रहा? बोले, याद है आप पहले बार का सबक? बोले, जी गुरुजी, सत्यम उवाच। बोले, वाह, आज कैसे याद हो गया? सात दिन याद नहीं हुआ, आज कैसे याद हो गया एकदम? क्योंकि मार की बात पड़ी। बोले, जी नहीं, मैंने पूरे हफ़्ते ध्यान से सुनो बच्चे। क्या बोला युधिष्ठिर? मैंने पूरे हफ़्ते एक भी झूठ नहीं बोला। मैंने पिछले पूरे हफ़्ते एक भी झूठ नहीं बोला। उसके पहले मैं छोटे छोटे झूठ मेरे से निकल जाते थे। तो मैं कैसे कह सकता था, सच बोलो, वो झूठ नहीं होता।
ये है सत्य। आप समझे? हम छोटी छोटी चीजों में झूठ बोल देते हैं। आप कहीं लेट हो गए, मैं सर ट्रैफिक जैम में फंस गया, बाहर में गया, कोई ट्रैफिक जैम नहीं था। लेकिन हम सत्य नहीं बोल सकते, लेकिन हम सत्य नहीं बोल सकते। और इसलिए सब गलतियों की जड़ झूठ है, सब तमाम गलतियों की जड़ झूठ है। आप ये पांच चीजें सीख लो बेटा, आप जिंदगी में कभी कभी आपको शिकस्त नहीं मिलेगी, फतेह ही फतेह मिलेगी। तो एक बारी फिर से बोलो, country, C for country, C for courage, C for compassion, T for truth and V for values. मूल्य। अगर आप ये ये पांच चीजें अगर आपने याद कर ली, आपने जिंदगी का सफर, आपने जिंदगी की लड़ाई में फतेह हासिल कर ली। जरा आप देखें आप में कितना जोश है। हाँ, एक बारी फिर, आप थक तो नहीं गए? आप थके हो? थक गए हो तुम? ओके, देखूं मैं कितना जोश है अभी आप में, लास्ट में कितना जोश है। जैसे वो मेढक ने पकड़ा था ना गला लास्ट में, मैं देखना चाहता हूं कितना जोर है आपके अंदर, या बुड्ढे में ज्यादा जोर है। हम बुड्ढे दो हैं यहां पे आज। हाँ? मेरे साथ बोलेंगे जय हिंद। ये आपने मेरे को सुना दिया और जनरल साहब को सुना दिया। मैं चाहता हूं ये आवाज इस्लामाबाद और बीजिंग जाए। एक बार फिर से बोलेंगे यहां के बच्चे, प्रांसला गांव में ऐसा दहाड़ो कि बीजिंग और इस्लामाबाद में पत्थर हिले। एक बार फिर जय हिंद। गुड।